Hello everyone, welcome to Indian judicial service. आज हम लोग जो है पुलिस अधिनियम 1861 के वीडियो सीरीज़ के सेकंड पार्ट में क्वेश्चन नंबर 41 से लेकर 80 तक करेंगे। अगर किसी ने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप वो है प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 41, धारा 34 के अंतर्गत निम्न में सड़कों पर कारित होने वाला अपराध है। तो धारा 34, सबसे पहले हम लोग धारा 34 की बात करते हैं। धारा 34 क्या है? तो धारा 34 जो है वो सड़कों और कतिपय अपराधों के लिए दंड के इत्यादि में पुलिस अधिकारियों की सख्ती की बात करती है। और किस तरह के अपराध जो हैं जो इसमें सम्मिलित किए जाते हैं, तो जिसमें निवासियों व अंगतुक व यात्रियों को बाधा पहुंचाना, असुविधा पहुंचाना, क्षोभ, जोखिम, संकट इत्यादि या नुकसान आदि कारित करने के लिए जो है इसमें प्रावधान दिया। अगर इस तरह का कोई भी बंदा करता है ऐसे कार्य तो वो जो है इसमें दंडनीय होगा। और जो भी मजिस्ट्रेट, सक्षम मजिस्ट्रेट होगा उसके समक्ष दो सिद्धि के पचास रुपये से अनधिक का कठोर जुर्माना तथा कठोर परिश्रम सहित या रहित जो है आठ दिन का जो है कारावास दिया जा सकता है। यानी जुर्माना अगर देखा जाए तो यहाँ पर अधिकतम पचास रुपये का जुर्माना है और जो कारावास है वो यहाँ पर कठोर सश्रम हो सकता है और श्रम रहित हो सकता है। तो इसका जो है आठ दिन का जो है यहाँ पर दिन के लिए यहाँ पर कारावास हो सकता है। आते हैं, देखते हैं क्या है ये। तो यहाँ पर होने वाला अपराध है ढोर वध या बेतहाशा सवारी, जीव जंतु के साथ निर्दयता, यात्रियों को बाधा पहुंचाना, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो इसमें उपयुक्त सभी आएगा। प्रश्न नंबर 42, निम्न में से कौन सड़कों पर कारित अपराध नहीं है? तो मार्ग पर धूल फेंकना, मत या बाल्यात्मक पाया जाना, शरीर का अशिष्ट प्रदर्शन, इसमें से कोई नहीं। तो अपराध नहीं है, तो यहाँ पर अपराध इसमें से कोई नहीं है। तो यानी ये सारी चीज़ें जो है अपराध मानी जाएंगी इसमें। कुछ पुस्तकों में दिया हुआ है सड़क पर धूल फेंकना अपराध नहीं है, परंतु सड़क पर धूल फेंकना भी एक अपराध है। अगर कोई ऐसा व्यक्ति जो सड़क पर धूल डाल देता है ढेर सारी, जिससे कि किसी तरह का किसी यात्री को जोखिम या परेशानी का सामना करना पड़ता है, तो इसमें आ सकता है ये। आते हैं प्रश्न नंबर 42 में, धारा 32 और धारा 34 के अंतर्गत कारित अपराधों का प्रशमन किया जा सकता है। ऑप्शन ए अभियोजन के पूर्व, अभियोजन, ऑप्शन बी अभियोजन के पश्चात, ऑप्शन सी ए या बी दोनों, ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर अभियोजन के पूर्व और अभियोजन के पश्चात जो है दोनों ही बार हो सकता है, तो इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट है।
प्रश्न नंबर 44, निम्न में से किसके विरुद्ध किसी आरोप या जांच का अवधारण केवल मजिस्ट्रेट की शक्तियों का प्रयोग करने वाले अधिकारी द्वारा ही किया जा सकता है? तो यहाँ पे कौन सा अधिकारी? ऐसा अधिकारी है जो मजिस्ट्रेट की शक्तियाँ रखता है, किया जा सकता है। उप निरीक्षक की पंक्ति से ऊपर के पुलिस अधिकारी के विरुद्ध, ऑप्शन बी कांस्टेबल की पंक्ति से ऊपर के पुलिस अधिकारी के विरुद्ध, ऑप्शन सी पुलिस बल के सभी सदस्यों के विरुद्ध, ऑप्शन डी इसमें से कोई नहीं। तो इसमें आंसर होगा कांस्टेबल की पंक्ति से ऊपर पुलिस अधिकारी के विरुद्ध, ऑप्शन बी। एक प्रश्न है यहाँ पर कि अगर कोई पुलिस अधिकारी मजिस्ट्रेट की शक्तियों को धारण करता है तो क्या वो व्यक्ति या वो पुलिस अधिकारी एक सौ चौंसठ, one sixty four C R P C के बयान रिकॉर्ड कर सकता है? अगर उत्तर मालूम है तो इसको कमेंट बॉक्स पे डालिए। जितने से ज़्यादा लोग अधिक से अधिक डिस्क्रिप्शन में जो भी चीज़ आप डालना चाहते हैं जरूर उसको दीजिए, जिससे कि आपको भी प्रैक्टिस होती है और लोग भी जो भी जिनको नहीं मालूम हो तो वो चीज़ को देख सकते हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 45, पुलिस अधिनियम के अंतर्गत कारित अपराधों के लिए अधिरोपित जुर्माने की धनराशि के संदाय में व्यतिक्रम होने पर, तो जुर्माने की जो राशि है उसके व्यतिक्रम होने पर कारावास की अवधि होगी। तो अपन पहले इस बात पर डिस्कस कर सके, 8 दिन की होगी, सश्रम या श्रम रहित हो सकती है। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर 46, पुलिस अधिनियम के अधीन कारित अपराधों के लिए कार्रवाइयाँ, अधिनियम के अधीन कारित अपराधों के लिए कार्रवाइयाँ परिवाद की तिथि से कितने माह के अंदर किया जा सकता है? तो ये 3 माह के अंदर किया जा सकता है। अगले प्रश्न पे आते हैं, निम्न में से कौन पुलिस डायरी को मंगवाने और उसका निरीक्षण करने के लिए स्वतंत्र है? तो ये बहुत ही सीधा और सादा आंसर है यहाँ पर, जिला मजिस्ट्रेट। तो जिला मजिस्ट्रेट जो है वो पुलिस डायरी को मंगवाने और उसका निरीक्षण करने के लिए स्वतंत्र होता है। जुडिशियल मजिस्ट्रेट भी इसको मंगा सकता है, पर इस डायरी को एज ए evidence के तौर पे नहीं यूज किया जाता है। जुडिशियल मजिस्ट्रेट इसको अपने डिसीजन लेने के तौर पर इस पे से इससे गाइडेंस ले सकता है। तो जो है सी डी की ये थी प्रावधान। अगला आते हैं क्वेश्चन नंबर 48, पुलिस डायरी साक्ष्य के रूप में प्रयोग नहीं किया किया जा सकता है, यह संप्रेषण किया गया था। तो ये बात कही गई है हबीब मोहम्मद बनाम हैदराबाद के केस में कि पुलिस डायरी जो है वो साक्ष्य के रूप में उपयोग में नहीं लाई जा सकती है, ना तो प्रोसिक्यूशन के द्वारा ना ही डिफेंस के द्वारा।
अगले प्रश्न पे आते हैं 49, ग्राम पुलिस पर अधिकार होता है, तो ग्राम पुलिस पर जो अधिकार होता है वो जिला अधीक्षक का होता है। अगले प्रश्न पे आते हैं क्वेश्चन 50, पुलिस संशोधन अधिनियम 1861 में प्रथम संशोधन किया गया। तो पुलिस संशोधन अधिनियम 1861, ये पुलिस अधिनियम है, इसमें प्रथम संशोधन कब किया गया? तो प्रथम संशोधन इसमें 1938 में किया गया। अगले प्रश्न पे आते हैं, पुलिस अधिनियम 1861 को गवर्नर जनरल की अनुमति कब प्राप्त हुई? तो ये प्रश्न हम पहले भी कर चुके हैं, 22 मार्च 1861 को प्राप्त हुई। अगले प्रश्न पे आते हैं, निर्वाचन खंड किस धारा में वर्णित है? तो निर्वाचन खंड जो है वो धारा 1 में वर्णित है, जिसमें कि डेफिनेशंस दी जाती हैं और चीज़ें बताई जाती हैं कि कौन सी चीज़ की क्या परिभाषा है। तो क्वेश्चन नंबर 53 में आते हैं, पुलिस अधिनियम 1861 के उपबंध के अधीन रहते हुए किसी पुलिस बल के अधीनस्थ पंक्ति के सदस्यों का वेतन और सेवा की अन्य शर्तों कौन अवधारित करता है? तो ये राज्य सरकार इसको अवधारित करती है, धारा 2 में दिया गया है ये चीज़। अगले प्रश्न पे आते हैं 54, राज्य सरकार में अधीक्षण निहित होने संबंधी प्रावधान किस धारा में दिए गए हैं? तो ये धारा 8 में दिए गए हैं। राज्य सरकार जिस जिन्हें आवश्यक समझे जिले के मजिस्ट्रेट की स्थानीय अधिकारिता में सर्वत्र पुलिस का प्रशासन ऐसे मजिस्ट्रेट के साधारण नियंत्रण और निर्देशन के अधीन किसमें विहित होगा? तो ये ऑप्शन ए जिला पुलिस अधीक्षक, ऑप्शन बी सहायक जिला अधीक्षक, ऑप्शन सी उप अधीक्षक में, और ऑप्शन डी ए और बी दोनों। तो यहाँ पर ऑप्शन डी होगा ए और बी दोनों, जिसमें कि जिला पुलिस अधीक्षक और सहायक जिला अधीक्षक में। प्रश्न नंबर 56 पे आते हैं, अवर अधिकारियों की नियुक्ति और पदच्युति आदि संबंधी प्रावधान किस धारा में वर्णित हैं? तो ये धारा 7 में वर्णित है। ये एक प्रश्न हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं पार्ट 1 में। अगर किसी ने पार्ट 1 नहीं देखा है तो वो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ से वो उसको देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 57, पुलिस अधिनियम सॉरी पुलिस कोई पुलिस अधिकारी पुलिस अधिनियम के अधीन अपने कर्तव्यों से भिन्न किसी नियोजन या पद पर किसकी लिखित अनुज्ञा से लगाए जाएंगे? तो यहाँ पर ऑप्शन बी होगा महानिरीक्षक की।
Question number 58, the police अधिकारी के पद त्याग संबंधी प्रावधान किस धारा में वर्णित हैं? तो ये धारा 9 में वर्णित है। देखिए जो धारा 5 है वो पुलिस महानिदेशक और एवं महानिरीक्षक की शक्तियां एवं उसके प्रयोग के बारे में बात करती है। तो ये महानिदेशक और महानिरीक्षक की शक्तियां और उसके प्रयोग के बारे में बात करती है। धारा 7 हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, इसमें अवर अधिकारियों की नियुक्ति और पदच्युति की बात की गई है। और धारा 9 जो है ये पुलिस अधिकारी बिना इजाज़त जो है 2 माह से उससे अधिक तो त्यागपत्र नहीं करेंगे, तो इसके बारे में बात की गई। तो ये त्याग संबंधी प्रावधान की इसमें वर्णित किया गया है धारा 9 में। अगले प्रश्न पे आते हैं 59, विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति संबंधी प्रावधान पुलिस अधिनियम की किस धारा में वर्णित किए गए हैं? तो विशेष पुलिस अधिकारी इसकी नियुक्ति के संबंधी प्रावधान ये धारा 17 में वर्णित किए गए हैं। अब हम लोग धारा बारह पंद्रह को देखते हैं। धारा 15 क्या कहती है? धारा 15 जो है वो विक्षुब्ध एवं संकटपूर्ण जिलों में अतिरिक्त पुलिस की नियुक्ति के बारे में बात करती है। और धारा 27 जो है ये यदि कोई दावेदार जो उपसंजात नहीं हुआ है तो संपत्ति के अधिग्रहण की बात करती है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी होगा, यानी धारा 17 में विशेष पुलिस अधिकारी की नियुक्ति के संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। अगले प्रश्न 60 पे आते हैं। विक्षुब्ध एवं संकटपूर्ण जिलों में अतिरिक्त पुलिस संख्या बढ़ाए जाने की उद्घोषणा राजपत्र में किसके द्वारा अधिसूचित की जाएगी? तो ये उद्घोषणा राजपत्र के द्वारा की जाएगी। धारा 15 में इस बात का प्रावधान दिया। धारा 15 जो है वो विक्षुब्ध या संकटपूर्ण जिलों में अतिरिक्त पुलिस के नियुक्ति की या संख्या बढ़ाए जाने की बात करती है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 61, राज्य सरकार द्वारा राजपत्र में की गई उद्घोषणा में विधिनिष्ठ दोनों में रखे जाने के लिए उस नियत सामान्य संख्या के अतिरिक्त पुलिस बल राज्य सरकार की मंजूरी से कौन नियोजित करेगा? तो यहाँ पर ऑप्शन ए है महानिदेशक, ऑप्शन बी पुलिस महानिरीक्षक, ऑप्शन सी उप महानिरीक्षक और ऑप्शन डी पुलिस बंधीक्षक। तो यहाँ पर ऑप्शन बी है पुलिस महानिरीक्षक। एक बार हम लोग प्रश्न फिर से देख लेते हैं। यहाँ पर राज्य सरकार द्वारा राजपत्र में की गई उद्घोषणा में विशिष्ट विधिनिष्ठ दोनों में रखे जाने के लिए उस नियत सामान्य संख्या के अतिरिक्त पुलिस बल राज्य सरकार की मंजूरी से कौन नियोजित करेगा? तो ये पुलिस महानिरीक्षक नियोजित करेगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर बासठ, महानिरीक्षक की शक्ति के संबंध में प्रावधान किस धारा में वर्णित हैं? तो महानिरीक्षक की शक्ति के बारे में प्रावधान धारा पाँच में वर्णित हैं, जो हम लोग पहले ही बात कर चुके हैं। इसमें पुलिस महानिदेशक और महानिरीक्षक की शक्तियाँ और शक्तियों के प्रयोग के बारे में बताया गया है। धारा सात जो है वो हम लोग फिर से देखते हैं एक बार, अवर अधिकारियों की नियुक्ति और पदच्युति के बारे में बताया गया है। और धारा नौ जो है ये पुलिस अधिकारी की बिना इजाज़त या जो है कोई भी कार्य करता है तो या दो मास की सूचना पर त्याग पत्र नहीं दे पाएंगे। तो बिना इजाज़त के दो मास से पूर्व सूच पूर्व सूचना दी जाएगी तभी आप त्याग पत्र दे सकते हैं। त्याग पत्र से देने से पूर्व आपको दो माह पूर्व सूचना दी जानी चाहिए। तो इसके बारे में धारा नौ में बताया गया है। अगला आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, निवासियों या भूमि में हितबद्ध व्यक्तियों के दुराचरण से पीड़ित को पीड़ितों को प्रतिकर दिलाए जाने संबंधी प्रावधान कौन सी धारा में दिए गए हैं? तो ये धारा पंद्रह ए में दिए गए हैं। ये पंद्रह ए में जो है बताया गया है कि निवासियों या भूमि में हितबद्ध व्यक्तियों के दुराचरण से पीड़ित व्यक्तियों को प्रतिकर अधिनिर्णित करने के बारे में प्रावधान दिया गया है। और धारा तेरह जो है ये कहती है अतिरिक्त पुलिस बल के बारे में, अधिकारी के बारे में बात करती है। और धारा सोलह जो है ये धारा तेरह, चौदह और पंद्रह और पंद्रह का के अधीन जो संदेह धनों की वसूली है और उसके होने वाले उसके व्यय के व्ययन के बारे में बात करती है। धारा सत्रह जो है ये विशेष पुलिस अधिकारी की बात करती है। अगला प्रश्न क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग सिक्सटी फोर, रेल या अन्य फर्मों कर्मों के आसपास पुलिस बल की नियुक्ति संबंधी प्रावधान हैं। तो रेल या अन्य कर्मों के आसपास पुलिस बल, ये कर्मों है कि फर्मों है, इसमें थोड़ा सा डाउट है, यहाँ कर्मों होना चाहिए, फर्मों होना। रेल या अन्य कर्मों के आसपास पुलिस बल की नियुक्ति संबंधी प्रावधान हैं, तो ये प्रावधान धारा चौदह में है। धारा चौदह जो है वो रेल या अन्य कर्मी, तो यहाँ कर्मी है, ये शब्द कर्मों नहीं है, रेल या अन्य कर्मी के आसपास अतिरिक्त पुलिस बल की नियुक्ति के बारे में प्रावधान करता है। तो ये हो गया। धारा तेरह क्या कहती है? धारा तेरह जो है वो अतिरिक्त पुलिस अधिकारी के बारे में बात करती है। धारा अठारह जो है वो विशेष पुलिस अधिकारी की शक्तियों के बारे में बात करती है। धारा अठारह जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण, यहाँ विशेष पुलिस अधिकारियों की शक्तियों के बारे में बताया गया है। धारा उन्नीस जो है ये विशेष पुलिस अधिकारी के रूप में सेवा के बारे में बात करती है। तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा, रेल एवं अन्य कर्मी के आसपास पुलिस बल की नियुक्ति संबंधी प्रावधान जो है धारा चौदह में दिए गए हैं। अब आते हैं प्रश्न नंबर सिक्सटी फाइव में।
इसमें पुलिस अधिनियम की धारा सत्रह, तो धारा सत्रह किस चीज़ की बात करती है? विशेष पुलिस अधिकारी की बात करती है। अंतर्गत नियुक्ति, नियुक्त प्रत्येक विशेष पुलिस अधिकारी की शक्तियाँ क्या होंगी? तो यहाँ विशेष पुलिस अधिकारी की शक्तियों की हम लोग चर्चा करेंगे। तो पहला है विशेष, विशेषाधिकार एवं परित्राण पुलिस के सामान्य अधिकारी के समान होंगे। वह पुलिस के सामान्य अधिकारी के समान वैसे ही कर्तव्यों का पालन करने का दायित्वहीन होगा, वैसे ही और वैसी ही शक्तियों और वैसे ही अधिकारियों के अधीनस्थ होगा। ऑप्शन सी, इसकी शक्तियों के संबंध में अलग से प्रावधान किए गए हैं। और ऑप्शन डी, केवल ए और बी सही है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी सही है, केवल ए और बी सही है। यानी ए और बी क्या कहता है? विशेषाधिकार और परित्राण पुलिस के सामान्य अधिकारी के समान होंगे, यानी जो पुलिस के सामान्य अधिकारी है उसी के समान इनके विशेषाधिकार होंगे। ऑप्शन बी है यहाँ पर पुलिस अधिका-, पुलिस के सामान्य अधिकारी के समान वैसे ही कर्तव्यों का पालन करने के दायित्वाधीन होगा और वैसी ही शक्तियों और वैसे ही अधिकारियों के अधीनस्थ होगा। तो विशेष पुलिस अधिकारी जो है उसके जो है विशेषाधिकार भी सामान्य पुलिस की तरह ही होंगे और उसी तरह से उसके कर्तव्य और उसके दायित्व भी अधिकारियों के जो है अधीन होंगे। प्रश्न नंबर 66 इसमें दिया है, विशेष पुलिस अधिकारी के रूप में सेवा करने से इनकार करने या उपेक्षा करने के लिए क्या दंड दें सकेगा? तो यहाँ पर ऑप्शन ए है दो सौ रुपये का अर्थदंड, ऑप्शन बी है पचास रुपये का अर्थदंड, ऑप्शन सी है यहाँ पर पचास रुपये का अर्थदंड और दो माह का कारावास, और ऑप्शन डी है यहाँ पर इसमें दंड का प्रावधान नहीं है। तो इस, इस प्रश्न में जो अगर कोई विशेष अधिक-, विशेष पुलिस अधिकारी है के रूप में सेवा में करने से इनकार करने या उपेक्षा करने के लिए दंड जो है वो पचास रुपये का अर्थदंड दिया जा सकता है। अगले प्रश्न पे आते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 67, ग्राम पुलिस अधिकारी की नियुक्ति संबंधी प्रावधान किस धारा में दिए गए हैं? तो ग्राम पुलिस की जो नियुक्ति के प्रावधान है वो धारा 21 में दिए गए हैं। और धारा 22 क्या कहती है? धारा 22 जो है ये पुलिस अधिकारी सदैव कर्तव्य रूढ़ होंगे और जिले के किसी भी भाग में नियोजित किए जा सकेंगे। यानी यहाँ पर पुलिस अधिकारी जो होंगे वो सदैव कर्तव्य रूढ़ होंगे, हमेशा कार्य के लिए तत्पर रहेंगे और वो उनकी जो ट्रांसफ़र है, उनकी नियुक्ति जो है वो जिले के किसी भी भाग में की जा सकती है। इस बात को धारा 22 बताती है। धारा 20 क्या कहती है? धारा 20 जो है वो ग्राम पुलिस अधिकारी और फोर्ट विलियम की प्रेसिडेंसी में पुलिस के चौकीदार के बारे में बात करती है धारा 20।
अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 68, पुलिस अधिकारियों के कर्तव्य के संबंध में उपबंध पुलिस अधिनियम की किस धारा में दिए गए हैं? तो पुलिस अधिकारी के कर्तव्यों के जो प्रावधान है उपयुक्त सभी धाराओं में दिए गए, धारा 23, 25, 34। तो धारा 23 में हम लोग सबसे पहले देखते हैं। धारा 23 क्या कहती है? ये पुलिस अधिकारियों के कर्तव्यों के बारे में बताती है। धारा 34 जो है ये इसमें जो है जो भी धारा 32 और धारा जो है 32 का और 34 का में जो भी तरह के अपराध होते हैं सड़कों के ऊपर और जुलूस निकालने से संबंधित, उन सभी को कंट्रोल करने और उन सबके जो है विनियमित करने के बारे में प्रावधान करती है। धारा 23 में कर्तव्य हो जाते हैं। पच्चीस, 25 धारा जो है ये पुलिस अधिकारी बिना दावे वाली संपत्ति को अपने भार साधन में लेंगे और इसके व्ययन में बाबता मजिस्ट्रेट के आदेशों के अधीन होंगे। यानी कोई भी ऐसी संपत्ति जिसका कोई मालिक नहीं तो उसको अपनी कस्टडी में ले लेते हैं। तो ये बात जो है धारा 25 में कही जाती है। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 69, प्रत्येक पुलिस अधिकारी का यह कर्तव्य होगा कि वह बिना दावे वाली सभी संपत्तियों, ये धारा 25 से संबंधित, अभी हम लोग डिस्कस किए इस पे, तो ये धारा 25 संबंधित दावे वाली संपत्तियों को अपने भार साधन में लेंगे और उसकी सूची किसे देंगे? इस बात पे भी हम लोग चर्चा कर चुके हैं कि उसकी सूची जिला मजिस्ट्रेट को देंगे। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा, सॉरी ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा। और ये धारा 26 में दिखाया गया है और सेम चीज़ यहाँ पर आप धारा 25 में इस बात को अच्छे से डिस्क्राइब किया गया है। और धारा 26 क्या कहती है? यह छब्बीस जो है वो मजिस्ट्रेट संपत्ति की निरुद्ध करेगा, यानी पुलिस अधिकारी जो होंगे वो मजिस्ट्रेट को मजिस्ट्रेट को संपत्ति निरुद्ध करेंगे और उसकी उद्घोषणा जो है मजिस्ट्रेट निकलवाएगा। उस बारे में धारा 26 कहती है। अब आते हैं धारा क्वेश्चन नंबर 70, पुलिस अधिनियम की धारा 26 के तहत जिला मजिस्ट्रेट संपत्ति को निरुद्ध कर सकेगा और उसकी उद्घोषणा जारी कर सकेगा। जैसे हम लोग पहले चर्चा कर चुके हैं कि ये शक्ति मजिस्ट्रेट को दी गई है कि वो निरुद्ध कर सकेगा और उसकी उद्घोषणा जारी करेगा। किस संपत्ति पर दावा करने वाला व्यक्ति उसके समक्ष उपसंजात हो, यानी जो भी संपत्ति पर दावा करता है वो मजिस्ट्रेट के सम्मुख पेश हो, और उसके उपसंजात होने की अवधि क्या होगी, यानी जो उसकी अवधि है वो कितनी होगी। तो यहाँ पर उद्घोषणा जारी करने के 2 माह, उद्घोषणा जारी होने के 4 माह, उद्घोषणा जारी होने के 6 माह और कोई निश्चित अवधि नहीं है। तो यहाँ पर उद्घोषणा जारी होने के 6 माह के अंदर जो भी व्यक्ति उस संपत्ति पर दावा करता है तो वो मजिस्ट्रेट के समक्ष आकर पेश हो। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर 71, यदि कोई दावेदार उपस्थित नहीं होता है तो संपत्ति का के अधिग्रहण संबंधी विधि क्या होगी? तो ऑप्शन ए है यहाँ पर, यदि कोई व्यक्ति ऐसी संपत्ति पर यदि संपत्ति पर या यदि बेच दी गई है तो उसके आगमों पर इस कालावधि के अंदर जो अनुमति अनुज्ञात की गई हो दावा नहीं करना है तो वह धारा छब्बीस दो के अधीन पहले बेच नहीं दी गई है तो वह पहले वह जिले के मजिस्ट्रेट के आदेशों के अधीन बेच दी जाएगी। तो यहाँ पर ये कहता है कि अगर कोई व्यक्ति है जो ऐसी संपत्ति पर या बेच जो संपत्ति है यदि वो बेच दी गई है तो उस पर उसके जो भी बिक्र से जो आगम आए हैं उस पर कालावधि के अंदर अनुज्ञात हो गई और दावा नहीं, उसे मालूम पड़ गया है उस चीज़ को कि हाँ ये संपत्ति बिक गई है और जो है नोटिफिकेशन निकाल दिया गया, परंतु वो दावा नहीं करता है, तो छब्बीस दो के अधीन पहले बेच नहीं, अगर वो छब्बीस दो में बेची नहीं गई है तो वो जिले के मजिस्ट्रेट के आदेशों के अधीन बेच दी जाएगी। तो अगर वो नहीं बेची गई है तो वो छब्बीस दो के तहत जिले के मजिस्ट्रेट के अधीन बेच दी जाएगी, क्योंकि कोई दावेदार नहीं आया है, इसलिए। ऑप्शन बी है यहाँ पर धारा सत्ताईस एक के अधीन बेची गई संपत्ति के विक्रय आगम या धारा छब और छब्बीस के अधीन बेची गई संपत्ति के आगम के जिस पर कोई दावा स्थापित नहीं हुआ है राज्य सरकार में व्ययाधीन हो जाएगी। तो अगर कोई संपत्ति जो है नहीं, अगर उसका कोई दावेदार आता है और या फिर वो संपत्ति जो है बेच दी गई है और उससे कोई आगम प्राप्त हुए हैं, वो आगम लेने उसका दावा करने कोई व्यक्ति नहीं आता है, तो ऐसी संपत्ति या उसके उससे प्राप्त जो आगम है बेची हुई संपत्ति से वो राज्य सरकार में निहित हो जाएंगे। यानी ऐसी संपत्ति को क्या कहा जाता है? ऐसी संपत्ति को एस्चीट कहा जाता है, यानी राजगामी संपत्ति बन जाएगी और उसको उसमें समाहित हो जाएगी आगे। तो यहाँ पर ऑप्शन ए और बी दोनों सही होंगे। अगले प्रश्न पे आते हैं, धारा क्वेश्चन नंबर 72, पुलिस अधिकारी ना रहने पर प्रमाण पत्र इत्यादि का परिधान करने से इनकार करने वाला व्यक्ति किस दंड का भागी होगा? दो सौ रुपये से अनाधिक सख्ती, छः माह से से अनधिक कठोर या साधारण कारावास, ए या बी दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन ए और बी दोनों होंगे, यानी पुलिस अधिकारी के ना रहने पर प्रमाण पत्र इत्यादि का परिधान करने से इनकार करने वाला व्यक्ति जो किस दंड का भागी होगा? तो वो दो सौ रुपये से अनाधिक की सख्ती और छः माह से से अनधिक कठोर या साधारण दंड से कारावास से दंडित होगा। तो ये बात जो है धारा 28 में दी गई है। तो धारा 28 क्या कहती है? धारा 28 पुलिस अधिकारी के ना रहने पर प्रमाण पत्र इत्यादि के परिधान करने से इनकार करने वाले व्यक्ति के बारे में। क्वेश्चन नंबर 73, कर्तव्य आदि की उपेक्षा के लिए धारा 29 में कितने दंड का प्रावधान है? तो ऑप्शन ए है यहाँ पर तीन माह के वेतन से अनधिक सख्ती, ऑप्शन बी है यहाँ पर तीन माह से अनधिक कालावधि के लिए कठोर श्रम सहित या श्रम रहित कारावास, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, और ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे उत्तर होगा ऑप्शन सी ए और बी दोनों। अगर कोई व्यक्ति कर्तव्य आदि की उपेक्षा करने धारा उनतीस के तहत उसको दंड का प्रावधान है। तीन माह से अनधिक के जो है फाइन की बात करता है और यहाँ पर तीन माह से अनधिक के कालावधि के उसमें सश्रम या श्रम रहित कारावास की बात की गई है। तो ये धारा उनतीस के तहत था, तो इसमें दोनों ही ऑप्शन सही है, ये ऑप्शन उत्तर डी नहीं होगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, आज्ञप्ति की शर्तों का अतिक्रमण करने वाले जमाव जुलूसों को रोकने या बिखर जाने का आदेश कौन दे सकता है? तो ऑप्शन ए है यहाँ पर। पहले तो जमाव जुलूसों को बिखर जाने का जो आदेश के प्रावधान है वो धारा तीस में दिया गया है। तो धारा तीस जो है वो इस पर चर्चा करती है, जिसमें जवाब और जुलूसों को विनियमन और उसके लिए अनुज्ञप्ति देने की बात कही गई है। और इसमें ऑप्शन ए है कोई भी मजिस्ट्रेट, ऑप्शन बी पुलिस अधीक्षक या सहायक अधीक्षक, ऑप्शन सी निरीक्षक या थाने का भार साधक अधिकारी, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर उपयुक्त सभी जो हैं इस तरह का आदेश दे सकते हैं धारा तीस के तहत। अगला प्रश्न आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, पुलिस अधिनियम की धारा तीस इकतीस का एवं इकतीस के अधीन निकाले गए आदेश, जो भी धारा तीस में हम लोग देखें आदेश निकाल सकते हैं मजिस्ट्रेट भीड़ को या जुलूस को बिखरने के लिए, तो कि अवज्ञा के लिए क्या दंड होगा? तो इस तरह की जो प्रावधान है उसमें अगर कोई पुलिस अधिकारी अवज्ञा करता है तो उसके लिए क्या दंड होगा? तो ऑप्शन ए है यहाँ पर दो सौ रुपये से अनधिक जुर्माना, ऑप्शन बी है दो माह का कठोर कारावास, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों में से, और ऑप्शन डी है कोई दंड उपबंधित नहीं किया गया है। तो ऐसा नहीं है, यहाँ पर दंड उपबंधित किया गया है। इसमें दंड उपबंध जो है धारा बत्तीस में दिया गया है, जिसमें अगर कोई व्यक्ति है, पुलिस अधिकारी है, वो धारा तीस, तीस का और इकतीस के अधीन निकाले गए आदेशों की अवज्ञा करता है तो उसे दो सौ रुपये से अनधिक का जुर्माना देना होगा, और ये ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। और ये जुर्माना कौन देगा? मजिस्ट्रेट द्वारा जो है जुर्माना लगाया जाएगा उस अधिकारी पर। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न नंबर सेवेंटी सिक्स, पुलिस अधिनियम अठारह सौ इकसठ के अधीन कांस्टेबल की पंक्ति के ऊपर के पुलिस अधिकारी के विरुद्ध किसी जांच की, किसी आरोप की जांच या अवधारण की शक्ति का प्रयोग किस प्राधिकारी द्वारा किया जाएगा? ऑप्शन ए है कोई भी मजिस्ट्रेट, ऑप्शन बी है जिला मजिस्ट्रेट, ऑप्शन सी है प्रथम श्रेणी के मजिस्ट्रेट, और इसमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन होगा प्रथम श्रेणी के मजिस्ट्रेट, और ये प्रावधान धारा 35 में दिया गया है। यहाँ मजिस्ट्रेट की बात की है, ऐसा व्यक्ति, ऐसा मजिस्ट्रेट जो जांच और विचारण कर सकता है, तो जांच और विचारण की शक्ति प्रथम वर्ग मजिस्ट्रेट के पास होती है।
अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 77, पुलिस अधिनियम 1861 से अन्य विधि के अधीन अभियोजित करने की शक्ति प्रभावित नहीं, ये बड़ा ब हो गया, प्रभावित नहीं होगी, यह उपबंध किया गया है। तो यह उपबंध धारा 36 में किया गया। धारा 36 कहती है अन्य विधि के अधीन अभियोजित करने की शक्तियां प्रभावित नहीं होंगी। धारा 33 क्या कहती है? तो यहाँ पर जो है धारा 33 कहती है जिले के मजिस्ट्रेट के नियंत्रण की न्यायवर्ती के बारे में बात करती है धारा 33। और धारा 32 जो है ये जो है धारा 32 जो है ये ठीक पूर्व जो तीन धाराएं हैं, यानी धारा 30, 30 का और धारा 31, ये तीनों धाराएं हैं जिसमें कि कुछ निर्देश दिए गए हैं मजिस्ट्रेटों अधिकारियों द्वारा और उसका पालन ना करने की जो है सजा के बारे में, अवज्ञा के बारे में बात करती है धारा 32। और इसमें सजा कितनी दी जाती है इन तीन धाराओं को अगर इसके आदेश को पालन ना करने पर इसमें दो सौ रुपये से अधिक के जुर्माने की बात कही गई है, जो हम लोग पहले भी क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं। तो ये चीज़ें थी इन सेक्शन पे। एक सेक्शन यहाँ पर रह गया, सेक्शन 37। 37 क्या कहता है कि मजिस्ट्रेट द्वारा अधिरोपित शक्तियों और जुर्माने की वसूली कैसे की जाएगी, उसकी बात धारा 37 में की गई है। अगले प्रश्न पे आते हैं, प्रश्न है 78, पुलिस अधिनियम की आ, के अधीन कार्रवाई करने के लिए परिसीमा का प्रावधान किस धारा में किया गया है? तो ये धारा 42 में परिसीमा का प्रावधान किया गया। धारा बयालीस जो है वो कार्रवाइयों की परिसीमा की बात करती है। और इसमें जो है जिला अधीक्षक या अपर जिला अधीक्षक या संयुक्त जिला अधीक्षक या सहायक जिला अधीक्षक को वाद के आरंभ से कम से कम एक मास के पूर्व की जानकारी दी जाएगी। तो जो वाद हेतु होगा एक माह से पूर्व की उसको सूचना दी जाएगी प्रतिवादी को या उस जिले के जो भी व्यक्ति उसको, ठीक है। तो और इसमें धारा 38 जो है, ये धारा 38 यहाँ पर निश्चित कर दी गई, तो ऐसी कोई धारा यहाँ पे अवेलेबल ही नहीं है। और धारा 37 है, ये मजिस्ट्रेट द्वारा अधिरोपित शक्तियों और जुर्माने की वसूली की बात करती है। और धारा 40 है, ये निरसित कर दी गई है। तो ये, ये धाराएं यहाँ पर नहीं है, 40 भी नहीं है और 38 भी नहीं है। अगले प्रश्न पे आते हैं 79, पुलिस अधिकारी द्वारा अपने पास डायरी रखे जाने संबंधी उपबंध किस धारा में, ये बहुत ही महत्वपूर्ण सेक्शन है, और धारा में किए गए हैं, तो ये धारा 44 में किया गया, यानी धारा 44 के अंतर्गत जो है प्रत्येक पुलिस अधिकारी जो होगा, पुलिस अधिकारी जो है डायरी अपने पास रखेंगे, जिसमें अपने कार्य के संपूर्ण विवरण को वो लिखेंगे। जब जो है व्यक्तियों के परिवादियों के नाम से लेकर राज्य के द्वारा डेली उनके जो भी कार्य होते हैं वो सारे कार्य उसमें डाले जाएंगे। और इसी के साथ जो है हम लोग लास्ट प्रश्न पे आते हैं।
पुलिस अधिकारी द्वारा रखी जाने वाली डायरी को मांगने और उसका निरीक्षण करने के लिए कौन स्वतंत्र है? ये प्रश्न हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर जिला मजिस्ट्रेट इसको मांगने के लिए स्वतंत्र है। इसको विचारण न्यायालय भी ले सकता है, परंतु वो इस डायरी को सिर्फ अपने निर्णय सुनाए जाने या निर्णय में लेने में मदद करने के लिए उपयोग कर सकता है। साक्ष्य के रूप में इस डायरी का उपयोग नहीं किया जा सकता है। तो इसी के साथ इस वीडियो को हम लोग समाप्त करते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, पार्ट नंबर थ्री। इस पार्ट नंबर थ्री में हम लोग question number 81 to 120 question attempt करेंगे। Thank you for watching.